गाइस, क्या आप ये कंफ्यूजन में हो कि आपने जो भी फैट गेन किया है, जो भी वेट गेन किया है, उसके लिए सिर्फ आपका फैट कल्प्रिट है, या आप ये सोचते हो कि अगर आपको वेट लॉस करना है या फैट लॉस करना है या मसल गेन करना है तो आपके प्लेट में से कंप्लीटली फैट को हटा देना है और फैट फ्री डाइट लेना है? So guys, this video is for you, जहाँ पे मैं थोड़ा सा आपका कंफ्यूजन क्लियर करने की कोशिश करूंगा और थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन करूंगा आपके फैट्स के बारे में। Hi guys, welcome to our channel. This is Sanjeev. So without wasting our time, let's do the video. बहुत बड़ा कॉमन क्वेश्चन है हम लोगों के बीच और बहुत बड़ा कंफ्यूजन भी है कि हमारा वेट जो भी हमने गेन किया है उसका मेन कल्प्रिट फैट है और हमें फैट फ्री डाइट लेना चाहिए। सो इट्स वेरी कॉमन, ये सबके साथ होता है, इवन मेरे साथ भी हुआ था। आई कैन दस साल पहले जब मुझे प्रॉपर nutrition का आइडिया नहीं था और मैं भी यही सोचता था गाइस कि फैट खाने से फैट बढ़ता है, और मैं तो इतना हेल्थ कॉन्शियस था कि मुझे एक चार पांच मूंग दा-, मूंगफली के दाने खाने में भी प्रॉब्लम थी। मैं कंप्लीटली फैट फ्री, अ, डाइट लेता था। पर जैसे जैसे मैंने इसका नॉलेज लेना, लेना शुरू किया, जैसे जैसे मैंने इसके स्टडीज किए, इसके बाद मुझे पता चला है गाइस कि fat is also a one of the important macro of your plate. Okay, जिसके बगैर आपका प्लेट इम्बैलेंस हो जाएगा फिर से, because fat has its own function. Fats, fat आपके इंटरनल ऑर्गन्स के लिए ज़रूरी है, आपके फूड डाइजेशन के लिए ज़रूरी है, आपके ब्रेन फंक्शन के लिए ज़रूरी है, आपके जॉइंट हेल्थ के लिए ज़रूरी है। तो बहुत सारे फंक-, उसके उसको फंक्शंस है। सो इतने सारे बेनिफिट्स रहने के बाद भी क्यों फैट बदनाम है गाइस? <laughs> सो इसका रीजन ये है, फर्स्ट थिंग ये होता है हाई कैलोरी फूड। सो अपने जितने भी मैक्रोस होते हैं, कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन, जिसमें चार चार का कैलोरी होती है पर ग्राम, फैट में सीधा सीधा नौ कैलोरीज होती है पर ग्राम। ओके, पर इसका मतलब ये नहीं है कि आपको फैट कंप्लीटली हटा देना है फूड से, जैसे कि मैंने आपको बताया थोड़े इंपॉर्टेंट क्रूशियल बेनिफिट्स होते हैं इसके। सो, क्या करना चाहिए, इसका क्या किया जाए फैट का? सो, इसका एक ही सॉल्यूशन है गाइस, आप जो आप कौन सा फैट ले रहे हो उस पे आप अपना फोकस बढ़ाइए। और स्टडीज भी ये प्रूव किए हैं कि आप कितना फैट ले रहे हो इंपॉर्टेंट नहीं है, कौन सा फैट ले रहे हो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे कि बहुत सारे टाइप के फैट्स होते हैं, जैसे saturated fat, trans fat, Polysaturated fat, mono unsaturated fat वगैरह वगैरह। सो इसमें आपको बचना है सैचुरेटेड फैट से, और उससे भी खतरनाक होता है आपका ट्रांस फैट। ये होते हैं कौन से फूड में गए, जो भी अपन जंक लेते हैं, पिज्जा, बर्गर, जो भी बाहर के फ्राइड आइटम्स, प्रोसेस्ड डायरी, इस सब में होता है आपका सैचुरेटेड फैट। और जो प्योरली पिज्जा वगैरह ये जो हाईली जंक लेते हैं उसमें तो होता है आपका trans fat. So saturated fat करता क्या है आपके बॉडी में, आपको डरना क्यों चाहिए उससे? सो, जब आप सैचुरेटेड फैट लेते हो आपके बॉडी के अंदर एक एलडीएल बोल के कोलेस्ट्रॉल होता है गाइस, इसे कहते हैं लो डेंसिटी लाइपोप्रोटीन, और सिंपल वर्ड्स में बैड कोलेस्ट्रॉल होता है आपके हार्ट के लिए, आपके ओवरऑल हेल्थ के लिए। सो, जब आप सैचुरेटेड फैट लेते रहो लेते हो, ये आपके बॉडी में जाके ट्रिगर करता है आपके एलडीएल एलडीएल लेवल्स को, और जब आपका एलडीएल लेवल्स बढ़ता है, obviously more danger for your heart. ये जाके सीधा आपके हार्ट के आर्टरीज में प्लाक जमा करता है, प्लाक यानी ब्लॉकेज स्टार्ट कर देता है, जिससे कि कार्डियक अरेस्ट होना, हार्ट अटैक्स होना, जो भी कार्डियक रिलेटेड डिसीजेस फॉर्म होना शुरू हो जाते हैं। सो, इस वजह से आपको बचना है सैचुरेटेड फैट से, पर आपको ऐड करना है poly unsaturated unsaturated fat, mono unsaturated fat जैसे अच्छे चीजें। और ये कहाँ मिलते हैं गाइस? ये मिलते हैं आपके नट्स से, सीड्स से, ऑलिव ऑयल से, पीनट बटर से, नेचुरल पीनट बटर से, और आपके आवाकाडो से। ओके, ये सब चीजों में होता है आपका हेल्दी फैट जो ट्रिगर करता है HDL levels, high density lipoprotein, which is known as good fat for your body, जो आपके आ, ये रिवर्स काम करता है, जो भी आपके हार्ट को जो भी नुकसान पहुंचाने वाला फैट है उसको ले जाता है और लीवर में, और लीवर प्रोसेस करता है इसे एनर्जी में। ओके, लीवर प्रोसेस करके फिर इसे भेजता है as a form of energy. Okay, so ये बात को आपको ध्यान में रखना है कि आप कौन सा फैट ले रहे हो वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ना कि आप कितना फैट ले रहे हो। आपके डाइट में अगर थोड़ा सा फैट ज्यादा भी होएगा तो चलेगा, पर वो फैट होना चाहिए हेल्दी फैट। ओके, एंड कितना फैट लेना है सो एज पर गाइडलाइंस आप एक डाइट प्लान जब बनाते हो, अगर आपके ट्रेनर, आपके न्यूट्रिशनिस्ट, जो भी आपके डाइट, आप खुद भी अगर डाइट प्लान बना रहे हो, अगर 2000 कैलोरीज का डाइट आप बना रहे हो, उसमें होना चाहिए 60% जगह होनी चाहिए कार्बोहाइड्रेट्स के लिए, और बाकी 20% जगह होना चाहिए प्रोटीन के लिए, और 20% जगह होनी चाहिए फैट्स के लिए। सो, ये फिक्स्ड नहीं होता है guys, it again depends upon person to person, goal to goal. आपका गोल है ज़्यादा मसल गेन करना, फैट का कट करना, श्रेडेड बॉडी बनाना, उसके लिए जब ये मैक्रोस नीचे ऊपर होएँगे। बट ये कॉमन पर्सन के लिए हेल्दी काइंड ऑफ प्लेट होता है इस तरीका sixty is to twenty is to twenty. So जो आप ट्वेंटी परसेंट फैट ले रहे हो आपके टू थाउजेंड कैलोरीज में, वो ट्वेंटी परसेंट में भी लेस देन टेन परसेंट आना चाहिए आपके आपके सैचुरेटेड फैट से, बाकी सब होना चाहिए आपका healthy fat. Okay, so this is the solution guys, ना कि आपके प्लेट से कंप्लीटली फैट हटा देना। मतलब फैट गेन करना, वेट गेन करना, ये सब आपके कैलोरी इंटेक, कैलोरी आउटपुट का खेल होता है, आपके लाइफस्टाइल का खेल होता है, ना कि किसी एक मैक्रो के नीचे ऊपर हो जाने से आपका हेल्थ बिगड़ सकता है। ओके, सो ध्यान में रखिए, fat is also has its own function. So add करिए अपने adequate healthy fats in your plate बजाय पूरा उसको कट करने के। Okay, for overall your health. और अगर आप वेट लॉस या फैट लॉस देखना चाहते हो अपने बॉडी में, सो ध्यान आपके कैलोरीज कैलकुलेट करिए, कैलोरी डेफिसिट में जाइए और कैलोरी बर्निंग पे ध्यान दीजिए, ना कि कौन से तो एक मैक्रोस को हटाने पे। परफेक्ट गाइड्स। और आपको कुछ हेल्प चाहिए, अगर आप कुछ कहीं पे स्ट्रक हो गए हो, आपको कुछ आ, समझ नहीं आ रहा है, आपका जर्नी आगे नहीं बढ़ रहा है, आपका फैट लॉस वेट लॉस करने के लिए, you can connect with me and you can get help from me. Okay guys, so उम्मीद करता हूँ ये छोटा सा वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज लाइक करिए, शेयर करिए और हाँ, सब्सक्राइब करना मत भूलिए। And stay natural, stay healthy, stay fit. Bye.